सबसे मेन चीज़ ये है कि हम अपने आप को अम्बेडकरवादी कहते हैं, बौद्धिस्ट कहते हैं। तो सीधी सी बात है, जब तक अपने घरों में जो देवी देवता लटकाए फिर रहोगे तो तब तक आप ना तो बौद्धिस्ट बन सकते हो, ना ही अम्बेडकरवादी बन सकते
आज मेरे साथ हैं लोकेश कटारिया, राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं नेशनल bhim आर्मी के। आज से लगभग तीन चार साल पहले ये चर्चा में आए थे। इन्होंने गांव-गांव जाकर एक कबाड़ी का ठेला लिया और पूरे गांव के अंदर जहां कहीं भी इनको हिंदू देवी देवताओं की जो तस्वीरें मिली, इन्होंने सब वो उतार उतार कर फेंकी, उन सबको ले जाकर एक जगह इकट्ठा कर दिया और मुनादी करा दी पूरे गांव में, भैया जिनकी मूर्ति हों वो उठा के अपनी ले जाए। हालांकि उनको इकट्ठा करके एक जगह रखवा तो दिया गया, लेकिन उनके जो करोड़ों बच्चे जिनको हम आज हिंदू के नाम से जानते हैं, उनमें से एक भी हिंदू उनको उठाने नहीं आया। इस मामले में लोकेश कटारिया के ऊपर FIR भी दर्ज हुई, वो जेल भी गए और वर्तमान में भी बारह तेरह केस इनके ऊपर इस तरह के चल रहे हैं अशांति भड़काने के। लोकेश, क्या मिलता है इन सब चीज़ों से?
देखो, सबसे मेन चीज़ ये है कि हम अपने आप को अम्बेडकरवादी कहते हैं, बौद्धिस्ट कहते हैं। तो सीधी सी बात है, जब तक अपने घरों में जो देवी देवता लटकाए फिर रहोगे तो तब तक आप ना तो बौद्धिस्ट बन सकते हो, ना ही अम्बेडकरवादी बन सकते
किसी के दिमाग के अंदर अगर कुछ डालना है तो पहले उसको खाली करना पड़ेगा, तुम सीधा प्रतिक्रिया कर देते हो।
नहीं, देखो, जो मेरी अपनी थिंकिंग है, जो मैंने पढ़ा है, जो चीज़, चलो मैं पढ़ा नहीं बोल सकता, जो एक्सपेरिमेंट है मेरा ग्राउंड स्तर का, तो यही है कि जब तक हम किसी चीज़ को आप घर में किसी देवी देवता की तस्वीर लगा लो, छोटा सा बच्चा होता है, वो ये पूछता है कि कौन है, आप बताओगे ये हमारे भगवान है, तो उसके माइंड में पूरे बुढ़ापे तक ये चीज़ रहेगी कि हमारे भगवान है। अगर उसकी जगह बाबा साहब मान्यवर कांशीराम जी, भगवान तथागत गौतम buddha जी के बारे में बताओगे तो शायद उसका दिमाग जो वो अम्बेडकरवादी और बौद्धिस्ट होगा।
तो बचपन से अम्बेडकरवादी हो या अभी बड़े होने के बाद बने हो?
नहीं देखो, मैं तो, हमें तो कोई समझाने वाला थी था नहीं बचपन में, बट ये है कि इंटर के बाद हम अम्बेडकरवादी बन गए थे।
मतलब इंटर इंटर तक आपने भी हिंदू देवी देवताओं की बहुत पूजा की है।
नहीं, पूजा पाजा तो खैर करी नहीं, पर यो है उस टाइम तो पढ़ाई करते थे, जो माँ बापों ने सिखाया वही चीज़ सीखते थे।
तो अभी क्या लगता है कि जिस तरीके से आप सहारनपुर में, मेरठ में फेमस हैं, क्या लगता है कि आप गरीबों के रॉबिन हुड हैं?
नहीं खैर, मैं गरीबों का रॉबिन हुड तो नहीं हूँ, बट ये है कि जो अपने स्तर से जो परम पूज्य बाबा साहब की वजह से आज हम लोगों को सांस लेने का भी जो आज अधिकार मिला है, पानी पीने का भी अधिकार मिला है, तो उनके मिशन को मेरी तो खैर इतनी बड़ी औकात नहीं कि मैं चला पाऊँगा, बट उनके बनाए हुए सिद्धांतों पर चलने का प्रयास कर रहा हूँ।
तो bhim आर्मी के संस्थापक सदस्यों में से आप रहे हो। जब bhim आर्मी शुरुआती दौर में थी, आप सभी लोग पूरी टीम एक साथ में थी, और वर्तमान में देखा जाए तो सभी लोगों ने अपने अपने जो संगठन है या वो जो bhim आर्मी से पहले के जो संगठन है वो सब उसमें चले गए हैं। तो नेशनल bhim आर्मी क्यों बनाई आपने?
देखो, हम लोग पहले bhim आर्मी के साथ थे, हम लोगों ने मेहनत भी किया, संघर्ष भी किया, अपना पढ़ाई वढ़ाई सब छोड़ दी थी, घर परिवार भी छोड़ा है। बट एक चीज़ है, हमारे जो bhim आर्मी के लीडर थे उन्होंने ये कहा था कि मैं कभी भविष्य में राजनीति नहीं करूँगा। तो ये सबसे बड़ी गड़बड़ की है कि इस जो सामाजिक मूवमेंट तैयार हुआ था पूरे देश के अंदर नहीं पूरी दुनिया के अंदर, उसका पार्टीशन कर दिया है। और पार्टी ऑलरेडी हमारी बसपा है। आदरणीय बहन कुमारी मायावती ने उत्तर प्रदेश के अंदर हम लोगों को आज जो jai bhim का नारा या बाबा साहब के सिद्धांत को बढ़ाने का जो काम किया है वो मान्यवर कांशीराम जी के बाद बहन जी ने किया है। तो हम अगर अपने समाज की बेटी का सम्मान नहीं कर सकते तो क्या फ़ायदा ऐसी bhim आर्मी का और क्या फ़ायदा ऐसी आज़ाद समाज पार्टी का।
नहीं तो उन्होंने आज़ाद समाज पार्टी बना के अलग हुए हैं ना वो। bhim आर्मी में तो आप काम कर सकते थे।
देखो, bhim आर्मी और आज़ाद समाज पार्टी बात एक ही है। अगर वे सामाजिक इसे आज़ाद समाज पार्टी से अलग रखते तो शायद हम bhim आर्मी में ही काम करते। बट इन्होंने कांग्रेस बीजेपी, जो कांग्रेस और बीजेपी हम लोगों को दमन करने जा रही है, संविधान को ख़त्म करने का पूरा प्रयास किया जा रहा है, और जो आरएसएस के बनाए हुए सिद्धांतों पर ये कार्य और प्रदेश में भगवाधारी प्रचंड लहरा रहा है, इसके नक्शे कदमों पर इन्हीं के फंडिंग से चंद्रशेखर इतना बड़ा आज लीडर बना हुआ है। अरे बहन जी को चौंतीस साल लगे हेलीकॉप्टर में बैठने का, ये बंदा दो साल में हेलीकॉप्टर में बैठ गए तो हमारे लोग बेवकूफ़।
इस बात का दर्द है आपको कि चंद्रशेखर हेलीकॉप्टर में बैठता है और आप पैदल घूम रहे हैं।
ना ना, मुझे दर्द नहीं, लेकिन मतलब मैं दर्द नहीं बता रहा हूँ भाई, जितना पैसा आप, जितना फंडिंग उनका पालतू बन के कार्य कर रहे हैं, अगर उसी कार्य को बहन जी के बैनर कांग्रेस का बीजेपी का पालतू है वो।
तो निकल रहा है आपका दर्द? किसका पालतू? नाम बताइए। तो वो तो मंचों से उनको गाली देते हैं। वो तो वो तो बड़े खुले मंच पे कहते हैं सांपनाथ एक नागनाथ, वो तो काशीराम जी की भाषा बोलते हैं, आप कैसे कह सकते हैं?
गाली अब ये नहीं, कहने को तो मैं भी कह सकता हूँ बीजेपी वाले
नहीं, आपके पास क्या सबूत है? आपके पास क्या सबूत है कि वो कांग्रेस या बीजेपी से फंडिंग है उनकी?
तमाम सबूत है, मैंने दिल्ली में प्रेस कॉन्फ्रेंस करके सबूत भी पेश किए थे और जल्दी इसका भी मैं 2022 के चुनाव से पहले काला चिट्ठा खोल दूंगा।
तो ये दो अप्रैल के मामले में भी आप लोग हीरो बनने की कोशिश कर रहे थे। आप लोगों की वजह से तेरह चौदह हमारे जो बहुजन समाज के जो युवा हैं वो शहीद हो गए।
नहीं देखो, हमारी वजह से नहीं है तो सभी को पूरे बहुजन समाज का आंदोलन था, इसमें बीएसपी का भी बहुत बड़ा समर्थन रहा और तमाम संगठनों ने मिलकर इसमें मेहनत करी।
केस तो आपके ऊपर हुए ना, बीएसपी के ऊपर तो केस नहीं हुए।
नहीं, केस तो खैर हमारे ऊपर हुए हैं, लेकिन यो है कि हम लोग थोड़ा सा आगे।
और आज आ, आज तक वो केस चल रहे हैं।
हाँ, केस चल रहे हैं, उसमें आठ महीने की जेल भी काटी हम लोगों ने। मुकदमों की डर नहीं है, काफ़ी मुकदमे हैं, लेकिन देखो जब क्रांति लड़ेंगे, क्रांति करेंगे और सरकार के खिलाफ बोलेंगे और अपने लोगों की आवाज़ उठाएंगे तो मुकदमे तो नॉर्मल है और जेल भी नॉर्मल है।
लोकेश कटारिया लगभग पिछले पाँच साल पहले बारहवीं के बाद जिस तरीके से तुमने बताया कि बारहवीं के बाद तुमको बाबा साहब के और तथागत buddha के बारे में समझ आई और उसके बाद से तुमने आज तक पीछे मुड़ कर नहीं देखा, उनकी विचारधारा को लेकर चल रहे हो। तब के लोकेश कटारिया में और आज के वर्तमान लोकेश कटारिया में क्या फ़र्क महसूस होता है?
देखो, पहले डरे डरे से रहते थे, कोई धमका देता तो डर जाते थे, चाहे वह अपर कास्ट हो कोई भी हो, बट आज किसी से डरते नहीं, चाहे प्रशासन हो चाहे कोई दबंग हो। लेकिन हाँ, बाबा साहब की तरफ को कोई उंगली उठाता है तो हम संवैधानिक तरीके से उसका इलाज भी जानते हैं, क्योंकि जो कानून बनाया बाबा साहब ने, संविधान बनाया, उसी के अकॉर्डिंग उसको इसकी सज़ा दिलाते हैं।
तो पूरे देश में नेशनल bhim आर्मी चल रही है। इस समय पूरे देश के अंदर आप लोगों ने अपने नेशनल bhim आर्मी के पदाधिकारी बना रखे हैं। अभी सुनने में आया कि मई में भी एक बड़ा कार्यक्रम आप लोग कर रहे हैं और उसके अंदर कार्यक्रम के अंदर ही कुछ शादी का भी प्रोग्राम है ऐसा।
जी, ये तीन मई का जो कार्यक्रम है उसमें हमारे मुरैना के जिलाध्यक्ष हैं सूरज सूरज दद्दूपुरा, उसका वे हमारे जिला अध्यक्ष नेशनल bhim आर्मी के, उनकी शादी है और शादी के दिन ही वे तीन मई को मध्य प्रदेश के अंदर बहुजन एकता महासम्मेलन कराए, जिसमें जो दो अप्रैल के आंदोलन में जो तेरह लड़के शहीद हुए थे हमारे समाज के, उनके माता पिता को सम्मानित करके ताकि उनका हौसला बढ़ा रहे और आने वाले समय में इस देश के अंदर जो हमारे भीम सैनिक क्रांतिकारी बन के आते हैं, उनका हौसला हमेशा बढ़ा रहे, उनका सम्मान हो।
आप हौसला बढ़ाने की बात कर रहे हैं एस सी एक्ट के खिलाफ जब मुकदमा हुआ था, जो एक आंदोलन हुआ था देश के अंदर, उसमें बारह तेरह बच्चे शहीद हुए, उनके माँ बाप के लिए आप हौसला बढ़ाने की बात करें, बड़ी खुशी है। लेकिन वर्तमान में सुप्रीम कोर्ट कह रहा है कि आरक्षण कब तक?
देखो, अगर ये लोग अगर नहीं बाज आए ना, चाहे वो सुप्रीम कोर्ट हो, खुला कह रहा हूँ, चाहे सुप्रीम कोर्ट हो चाहे सरकार हो, अगर ये लोग बाज नहीं आए फिर दोबारा से दो अप्रैल दोहराया जाएगा। और चाहे इसमें कितने भी, इस बार अगर हमारी जान भी गई तो हम जान देने के लिए तैयार हैं, किसी प्रकार से हम पीछे नहीं हटने वाले।
अच्छा आप लोग घर बार छोड़कर लगातार समाज के लिए लगे हुए हैं और कुछ ऐसे भी लाखों की संख्या में, कुछ नहीं लाखों की संख्या में ऐसे युवा हैं जिन्हें समाज से मतलब ही नहीं है।
जी। देखो, उन लोगों को दरअसल क्या है, जहाँ पर शोषण होता है या जिन्होंने दुख और दर्द झेला है, पता उन्हें होता है, उन्हें दुख दर्द का पता ही नहीं। और मैं बता दूँ, जितने भी हमारे समाज में बड़े बड़े जो क्रीमी हैं, जो लोग क्रीम खा रहे हैं बाबा साहब की बनाए हुए आरक्षण की वजह से आज लोग बैठे हैं, उनके बच्चे मुझे बता दीजिए रोड पर कितना आ रहे हैं और कितना आंदोलन लड़ रहे हैं। अगर आज
तो वो तो कह रहे हैं हम तो पढ़ लिख के नौकरी लगी, बाबा साहब ने थोड़ी नौकरी दी है।
हाँ, तो उन्हें पता लग जाएगा जब आरक्षण खत्म हो जाएगा ना, और जब उनका सब कुछ खत्म हो जाएगा जब पता लगेगा, जब देखते हैं कि कौन सा उन्हें किसने दिया है, बाबा साहब ने दिया है या राम ने दिया है, वो पता लग जाएगा उन्हें।
इतना इतना क्रोध, इतना रोष आपने अपने अंदर दबा रखा है और हँसी के पीछे उसको छुपा रहे हो, क्या वजह है इसकी?
देखो, गुस्सा जायज़ है। अब लोग कहते हैं कि कटारिया जी आप अपनों का विरोध करते हैं, अरे हम मनुवादियों को तो कोसते हैं मंचों पर चढ़ गए, लेकिन जो समाज के गद्दार बने बैठे हैं और जो आस्तीन के सांप बने बैठे हैं और जो बाबा साहब के दी हुई भीख से हैं, आज वे लोग क्रीमी बनकर बैठे हैं, उन लोगों को तो दिखना चाहिए, शर्म आनी चाहिए। अगर उन्हें शर्म नहीं तो वे डूब के मर जाए, वरना वो दिन दूर नहीं जब उनको उनकी बहन बेटियों को, यानी कि हमारी बहन बेटियों को घरों में से खींचा जाएगा और उनकी आबरू से खेला जाएगा, तब पता लगेगा।
अच्छा, दो चार पाँच लोग समाज के करोड़पति बन गए, लखपति बन गए, तो उससे क्या दिक्कत है आपको?
नहीं दिक्कत, जी जी।
नहीं मुझे बता ना दिक्कत क्या है? नीरव मोदी भाग गया, बड़े बड़े लोग अरब अरबों रुपए लेके भाग गए।
जी। जी जी।
अगर हमारे समाज का कोई करोड़पति लखपति समाज से बन गया खींच खाच के किसी तरीके से, दो नंबर के पैसे कमा के बन गए, तो उससे आपको क्या दिक्कत है, क्या क्या आपत्ति है?
जी। देखो, आपत्ति कुछ नहीं है। अब जैसे हमारे माननीय के पी चौधरी जी हैं, वे समाज के तमाम लोगों का और तमाम पत्रकारों का बहुत सहयोग करते हैं।
जी।
यहाँ तक कि मैं अपनी बता दूँ, मैं आज जो कुछ बैठा हूँ या जो कुछ हूँ उन्हीं की देन है, रियल तो ये है। लेकिन अगर सबकी थिंकिंग ऐसी हो जाए तो हम आपत्ति कुछ नहीं, वो जितना पैसा कर रहे हैं उस, उस परसेंट में से कुछ समाज पे भी तो खर्च करें। जो लोग भाई संघर्ष कर रहे हैं या जिन लोगों को ज़रूरतमंद है हमारे समाज के लोग, उन लोगों के लिए तैयारी करें तो कितना बेटर है वो।
पे बैक टू सो, जो सोसाइटी का जो सिद्धांत है बाबा साहब का, उसकी बात करते हैं।
हाँ बिल्कुल, उसी के अकॉर्डिंग अगर काम करें तो हमें कोई दिक्कत नहीं। हम तो और सपोर्ट करने के लिए, उनके लिए आंदोलन करने के लिए भी तैयार है। अगर उन्हें ज़रूरत पड़ेगी, उनका शोषण भी हो रहा है, कुछ भी प्रॉब्लम आ रही है, तो हम हमेशा उनके लिए खड़े हैं, लेकिन अच्छे के लिए। अगर वो समाज के हित के लिए है तो हम समाज, अगर वो समाज के हित के लिए आते हैं तो हम अड़तालीस घंटे उनके लिए खड़े हैं।
मतलब लोग पढ़ें लिखें, नौकरी करें, पैसा कमाएं, बच्चों को पालें, अपने भी खर्चा करें, उसके बाद तुम्हें भी दें।
नहीं, हम हमें नहीं चाहिए, हम तो मांग ही नहीं रहे, लेकिन जहाँ ज़रूरतमंद है, अगर कोई मेरठ का है तो मेरठ में जो पढ़े लिखे लोग हैं, जो सक्षम लोग हैं, वे वहाँ गरीब लोगों को, हमारे समाज की जो बहन बेटियाँ होती हैं उनकी शादी होती है, उनकी मदद करे। कोई बच्चा पढ़े पढ़ाई में कॉम्पिटिशन की तैयारी कर रहा है, उसकी मदद करे, इस तरीके से कह रहे हैं। हम नहीं कह रहे कि हमें दे। हाँ, ये लगता है कि भाई आपको लगता है कि हम आ, हमारी मदद करनी चाहिए, हम अच्छा काम कर रहे हैं तो कीजिए, अगर नहीं लगता है तो कोई बात नहीं, हमें तो करना ही है काम और हम करते रहेंगे, ऐसी कोई बात नहीं।
तो साथियों, ये थे लोकेश कटारिया और इस तरह की वीडियो हमने पहले भी बहुत सारी वीडियो बनाई है हमने, जिसमें हमने मीडिया कर्मियों को, अपने गायक कलाकारों को, अपने मंचों पर जो हमारे जो युवा आप लोगों को प्रेरणा देने के लिए आते हैं, बाबा साहब की विचारधारा और तथागत buddha की विचारधारा से आपको प्रेरित करने के लिए आते हैं। तो मैंने कई बार अपनी वीडियो में कहा है कि आप ऐसे जितने भी हमारे समाज सेवी हैं उनको कुछ ना कुछ आप यहाँ पर मैं एक उदाहरण देना चाहूँगा। गुरुद्वारे या मंदिर में जब हम लोग जाते हैं तो सबसे पहले मत्था टेकते हैं, लेकिन मत्था टेकने से पहले हम लोग क्या करते हैं, आपने कभी सोचा है? जब हम गुरुद्वारे में जाते हैं तो सबसे पहले जो वहाँ पर दान पात्र होता है उसके अंदर दस, बीस, पचास, सौ रुपये डालते हैं, उसके बाद मत्था टेकते हैं। तो क्यों नहीं हमारे समाज सेवी को भी ये सोचना चाहिए कि हमारे समाज में जो मीडिया काम कर रही है, हमारे समाज में जो गायक कलाकार काम कर रहे हैं, लोकेश कटारिया जैसे जो समाज सेवी काम कर रहे हैं, जो अपना घर बार छोड़कर किसी मतलब उनके पास कोई नौकरी पेशा भी नहीं है, लेकिन वो सिर्फ समाज की चिंता में लगे हुए हैं। ऐसे लोग जब भी आपको मिलते हैं उनको कुछ ना कुछ आर्थिक सहायता बिना उनके मांगे, मांगेंगे नहीं आपसे। जैसे कि लोकेश कटारिया ने कहा कि हमें ज़रूरत ही नहीं है, मांगेंगे नहीं आपसे, लेकिन आपकी जिम्मेदारी में आता है कि पे बैक टू सोसाइटी जो बाबा साहब ने एक सिद्धांत दिया, या हमारे बहुजन महापुरुषों ने भी कहा कि जो सक्षम लोग हैं वो जो सक्षम नहीं है उनकी मदद करें, आर्थिक रूप से, सामाजिक रूप से, राजनीतिक रूप से, जिस तरह से आप मदद कर पाएँ करें। आपको ज़्यादा नहीं देना, जो भी कुछ आपको लगता हो कि मुझे आर्थिक सहायता इन लोगों की करनी चाहिए, चुपचाप जाइए, जेब में डाल दीजिए। सब्सक्राइब करें आपके अपने चैनल Samta Awaaz TV को, बेल आइकॉन दबाना ना भूलें सबसे पहले हमारी वीडियो देखने के लिए।